जय श्री कृष्ण दोस्तों, होली के त्योहार की अग्रिम शुभकामनाओं के साथ मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल vrat tyohar upay में। दोस्तों, होली रंगों का त्योहार है और इस रंगों के त्योहार में अगर आपके जीवन में कोई भी समस्या है या आपकी कुंडली में कोई दोष है तो उस दोष को समाप्त करने के लिए होली के रंगों में अपनी खुशियों के रंग मिलाने के लिए आप एक ऐसा उपाय जो मैं बताने जा रही हूँ उसे ज़रूर करें ताकि ये होली आपके लिए यादगार बन जाए। दोस्तों, ये उपाय मैं आपको बताऊंगी, लेकिन उससे पहले आपको जल्दी से चैनल को Subscribe करना है, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करना है वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो दोस्तों, चलिए जान लेते हैं कौन सा है वो उपाय जिससे आप अपनी कुंडली में मौजूद किसी भी तरह के दोष को दूर कर सकते हैं। ये उपाय है दोस्तों होली के रंग के चुनाव करने का, और ये चुनाव आप अपनी राशि के अनुसार करेंगे। आज मैं आपको उन रंगों के नाम बताने जा रही हूँ जो आप होली के दिन होली खेलते समय इस्तेमाल करेंगे। इन रंगों के इस्तेमाल से आपकी कुंडली में किसी भी तरह का ग्रह दोष दूर हो सकता है। सबसे पहले है मेष राशि। तो मेष राशि के जातकों के लिए लाल और गुलाबी रंग के गुलाल का इस्तेमाल करना सर्वोत्तम होगा। दूसरा है वृषभ राशि। वृषभ राशि के लोग सफेद और क्रीम रंग का प्रयोग करें। इसके अलावा मिथुन राशि के जातकों को हरा और पीले रंग के गुलाल से होली खेलना बहुत शुभ रहेगा। कर्क राशि के जातकों को सफेद और क्रीम रंग के प्रयोग करने से उनकी कुंडली में मौजूद ग्रह दोषों से मुक्ति मिल सकती है। इसके अलावा सिंह राशि के लोगों के लिए पीला और केसरिया रंग बहुत शुभ रहेगा। कन्या राशि के लोगों के लिए होली के दिन हरा रंग बहुत ही शुभ रहेगा। तुला राशि के लोग होली के दिन सफेद और पीले रंग से होली खेलें, ये उनके लिए बहुत ही उत्तम रहेगा। वृश्चिक राशि के लोगों के लिए लाल और गुलाबी रंग का चुनाव करना बहुत ही श्रेष्ठ रहेगा। धनु राशि के जातकों के लिए लाल और पीला रंग होली के दिन इस्तेमाल करना सर्वोत्तम है। मकर राशि के लोगों के लिए नीला और हरा रंग सबसे शुभ माना गया है। कुंभ राशि के लोगों के लिए होली के दिन नीले रंग के गुलाल का चुनाव करना बहुत ही शुभ रहेगा। मीन राशि के जातकों के लिए पीले और लाल रंग के रंग से होली खेलना बहुत ही शुभ फलदायी होगा। तो दोस्तों, ये थे होली के वो शुभ रंग जो कि आप अपनी राशि के अनुसार होली के दिन इस्तेमाल करेंगे तो आपकी कुंडली में मौजूद किसी भी तरह का ग्रह दोष अगर है तो वह खत्म हो जाएगा।
दोस्तों, मैं आशा करती हूँ इस उपाय को आप ज़रूर आजमाएंगे, साथ ही अपना फीडबैक भी मेरे साथ शेयर करेंगे। और वीडियो पसंद आने पर उसे लाइक ज़रूर करें, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर भी करें। साथ ही देखते रहिए vrat tyohar upay चैनल। जय श्री कृष्णा।